हेलो फ्रेंड्स, मैं indrajeet आपके अपने यूट्यूब चैनल Examdwar में आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं हाजिर हूं फिर से इस सेशन में और ये सीरीज़ का आज का आठवां क्लास है। ये सेशन बिहार gk GS special का चल रहा है, जो आपको काफ़ी इम्पोर्टेंट है। किसकी? bpsc, bpsc शिक्षक बहाली की दृष्टि से। शिक्षक बला, शिक्षक बहाली में bpsc इस बार एग्जाम लेगी। बिहार सरकार का जो सातवां चरण शिक्षक बहाली है वो bpsc कंडक्ट करेगी और bpsc में bihar special से प्रश्न ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। तो bihar special gk GS series का ये आठवां क्लास है। अगर आपने अभी तक इससे पहले सात लेक्चर हो चुके हैं वो आपने नहीं देखा है तो चैनल पे जाकर जरूर देख ले। साथ ही अगर चैनल पे नए हैं तो video को लाइक और शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब कर ले और उसके बगल में एक बेल आइकन है उसे प्रेस कर ले ताकि हमारे हर आने वाले नोट-, video का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दिन के दोपहर दो बजे हमारा ये सेशन शुरू होता है, तो ज़रूर जुड़े हमारे साथ दिन में दो बजे, या जब भी आप ये video देखें आप पूरा video देखें, आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट इसमें प्रश्न कराया जाए। वो प्रश्न है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है बिहार gk जीएस के लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आपके आज के सेशन का पहला प्रश्न के साथ। और हमारा आज का पहला प्रश्न है किससे है, तो ये है बिहार में राष्ट्रीय चेतना का उदय और स्वतंत्रता संघर्ष का प्रारंभिक चरण से आज का प्रश्न शुरू होता है। और हमारा पहला प्रश्न है, देखिए पहला प्रश्न क्या कहता है कि किस समाचार पत्र में यह टिप्पणी की गई। अब क्या टिप्पणी की गई ये बताना है, किस समाचार पत्र में किया गया था ये। अब क्या टिप्पणी की गई ये अभी मैं पढ़ता हूँ। तो क्या किया गया था, तो बिहार में हिंदू और मुसलमानों के मध्य सौहार्द और सद्भावना स्थापित करने का उदाहरण प्रस्तुत किया गया है। आशा की जाती है कि संपूर्ण देश में लोग इसका अनुकरण करेंगे और यदि ऐसा हुआ तो दुर्भाग्यपूर्ण हिंदू मुस्लिम विवाद समाप्त हो जाएंगे। ठीक है, चलिए अब इसका बताना है कि ये किस अखबार में ये टिप्पणी की गई थी। ऑप्शन है बंगाली, इंडियन मिरर, युगांतर या तिरहुत समाचार। ठीक है, और ये किस अखबार में ये कहा गया था, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा option B Indian Mirror. Indian Mirror में ये बात की चर्चा की गई थी, जो ये लाइन अभी हमने पढ़ा कि बिहार में हिंदू और मुसलमानों के मध्य सौहार्द और सद्भावना स्थापित करने का उदाहरण प्रस्तुत किया गया है। आशा की जाती है कि संपूर्ण देश में लोग इसका अनुकरण करेंगे और यदि ऐसा हुआ तो दुर्भाग्यपूर्ण हिंदू मुस्लिम विवाद समाप्त हो जाएंगे। ये किसकी चर्चा थी, तो ये इंडियन मिरर अखबार की चर्चा थी। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी के साथ हम जाएंगे और अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दूसरा आज के सेशन का। ठीक है, आपको ये video कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताएं। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। Bihar GK GS special teacher academy, teachersacademy के द्वारा, Examdwar के द्वारा चैनल को Examdwar चैनल हमारा ऑनलाइन क्लास है, ऑफलाइन क्लास है teachersacademy, जरूर जुड़े हमारे साथ। और चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, पृथक निर्वाचन प्रणाली को किस bihari ने असीमित दुष्टतापूर्ण योजना कहकर आलोचना की थी। कौन सी? असीमित दुष्टतापूर्ण योजना किसने कहा था, किस निर्वाचन प्रणाली के आसीन में ये कहा गया था? ऑप्शन है हसन इमाम, अली इमाम, मजहरुल या फिर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हसन इमाम। ठीक है, हसन इमाम ने इसे क्या कहा था? दुष्टतापूर्ण योजना कहा था। चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 25वें अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो ये याद रखना आपको, कहाँ हुआ था? ये हुआ था इलाहाबाद में। ठीक है, कब हुआ था? 1990 में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी INC, Indian National Congress, INC, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 25वां अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था इलाहाबाद 1990 में। में बिहार से कितने प्रतिनिधि ने भाग लिया था ये बताना है आपको, कितने प्रतिनिधि उसमें शामिल हुए थे इस इलाहाबाद के अधिवेशन में, किसका था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का। ऑप्शन है 79, 29, 19 या 39। और इसका सही आंसर हो जाएगा क्या? ऑप्शन डी 39, यानी 39 प्रतिनिधि ने आईएनसी के 25वें अधिवेशन जो इलाहाबाद 1990 में हुआ था उसमें भाग लिए थे। ठीक है, चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बिहार प्रांतीय सम्मेलन कांग्रेस का सातवां अधिवेशन 3 अप्रैल 1915 को कहाँ हुआ था? और इसके ऑप्शन है पटना में, भागलपुर में, छपरा में या बेतिया में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बिहार प्रांतीय सम्मेलन कांग्रेस का सातवां अधिवेशन कब हुआ था? तो 3 अप्रैल 1915 को, और ये हुआ था छपरा में। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो आपको याद रखना है, इसकी अध्यक्षता नंद किशोर लाल ने किया था। जो कांग्रेस का ये प्रांतीय अधिवेशन हुआ था, जो सातवां अधिवेशन था, 3 अप्रैल 1915 को छपरा में हुआ था और इसके अध्यक्ष थे नंद किशोर लाल। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम और देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर 5। ठीक है, चलिए, पटना विश्वविद्यालय विधेयक केंद्रीय विधायिका परिषद में किसने प्रस्तुत किया? ऑप्शन है सच्चिदानंद सिन्हा, श्री सुरेंद्रनाथ बनर्जी, सर शंकरन नारायण या फिर री शंकर बनर्जी। और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो पटना विश्वविद्यालय विधायक केंद्रीय विधायिका परिषद में किसने प्रस्तुत किया था? तो ये किया था सर शंकर नारायण, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी को हम लॉक करते हुए बढ़ेंगे आगे। चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर 6, और ये क्या कहता है? तो आइए देखते हैं प्रश्न नंबर 6।
पटना विश्वविद्यालय विधेयक पर विरोध प्रकट करने के लिए बिहार प्रांतीय सम्मेलन का एक विशेष अधिवेशन कहाँ बुलाया गया? ऑप्शन है पटना सिटी, बांकीपुर, सोनपुर या दानापुर। तो पटना विश्वविद्यालय विधेयक पर विरोध प्रकट करने के लिए जो प्रांतीय सम्मेलन बुलाया गया था वो बुलाया गया था बांकीपुर में, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, होम रूल कार्यकर्ता बाल मुकुंद वाजपेयी ने किस पुस्तिका की रचना की थी? ऑप्शन है स्वराज कथा, भारत माता की जय, होम रूल कथा या तिरहुत समाचार। तो होम रूल कार्यकर्ता बाल मुकुंद वाजपेयी ने किस पुस्तक की रचना की? तो उन्होंने किया था स्वराज कथा का, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। और ऑप्शन ए को हम लॉक करते हुए बढ़ेंगे अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, तो अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न है, किसके प्रयत्नों से बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ था? ऑप्शन है जी के गोखले, श्री दीप नारायण सिंह, श्री कृष्ण या सुरेंद्रनाथ बनर्जी। तो किनके प्रयास से बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ था? यह हुआ था श्री दीप नारायण सिंह के द्वारा, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं अब अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, बॉयज एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? ये बताना है। ऑप्शन है अशफाक खां, श्री सूर्यदेव देव नारायण वर्मा, जगदीश्वर प्रसाद या फिर श्री सतीश चंद्र। तो बॉयज एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन थे, संस्थापक कौन थे? तो ये थे श्री सूर्यदेव नारायण वर्मा, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन बी पर टिक करते हुए चलते हैं आगे। इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी श्री सूर्यदेव नारायण वर्मा, जो बॉयज एसोसिएशन के संस्थापक थे। अगला बॉयज एसोसिएशन से ही प्रश्न है कि बॉयज एसोसिएशन की स्थापना हुई, अब बताना है बॉयज एसोसिएशन की स्थापना कहाँ हुई थी। ऑप्शन है दरभंगा में, पटना में, भागलपुर में या फिर आरा में। और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो बॉयज एसोसिएशन की स्थापना दरभंगा में किया गया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं क्या कुछ कहा गया है इसके बारे में। तो दरभंगा के राज मैदान की एक सभा में कब? तीन मार्च 1809 को, तीन मार्च 1809 को बॉयज एसोसिएशन की स्थापना हुई, जिसकी अध्यक्षता अशरफ खान ने की, जो एक बैरिस्टर थे। यह संगठन इस इलाके में राष्ट्रीय जागरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो बॉयज एसोसिएशन की स्थापना कहाँ हुई थी? दरभंगा में हुआ था। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। आपको ये सेशन कैसा लग रहा है आप हमें कमेंट करके बताएं। था साथ ही Examdwar चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। Examdwar चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ये आपका चैनल है और इसमें कोई पेड ग्रुप नहीं है, कोई पेड बैच नहीं है। बस करना क्या है कि आपको Examdwar चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। यही पेड के रूप में यही गुरु दक्षिणा होगी। आप इसे सब्सक्राइब कर ले और video को लाइक और शेयर जरूर कर दे। इसमें कोई पेड ग्रुप नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, ठीक है, बस पेड के रूप में आपको सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और हम ऐसे ही आपके लिए video, ऐसे ही शानदार प्रश्नों का सीरीज लेकर आते रहेंगे। ये जब तक चलेगा जब तक आपका एग्जाम खत्म नहीं हो जाता। तो चलिए शुरुआत करते हैं अगले प्रश्न के। अगला प्रश्न है, बिहार स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस की स्थापना हुई कब हुई थी? 1906 में, 1909 में, 1905 में या फिर 1903 में? और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो बिहार स्टूडेंट स्टूडेंट्स कांग्रेस की स्थापना 1906 में हुई थी, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए इसके बारे में जान लेते हैं। बिहार में राष्ट्रवादी चेतना के विकास में इसका अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। और चलते हैं अगले प्रश्न पे। यहाँ बिहार स्टूडेंट कांग्रेस की बात है तो आपको बताना है बिहार स्टूडेंट में जो बिहार में क्रेडिट कार्ड दिया जाता है छात्रों को, ठीक है, बिहार में छात्रों को पढ़ाई लिखाई के लिए क्रेडिट कार्ड योजना शुरू की है बिहार सरकार ने, उसमें कितने लाख रुपए तक के लोन दिए जाते हैं बच्चों को, ठीक है, छात्रों को कितने लाख तक के लोन दिए जाते हैं, आप हमें कमेंट करके बताएं। अगर आप ये video देख रहे हैं तो कमेंट करें, लास्ट में मैं इसका, इसका आंसर जरूर बताऊंगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, दरभंगा में सरस्वती अकादमी की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 1 जनवरी 1901 को, 1 जनवरी 1909 को, 1 जनवरी 1903 को या 1 जनवरी 1912 को। तो दरभंगा में जो सरस्वती अकादमी की स्थापना हुई थी ये हुई थी 1 जनवरी 1901 को, ठीक है, 1 जनवरी 1901 को, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न पे, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 13, बिहार में प्रथम बालिका की बालिका विद्यालय की स्थापना किसने की? प्रथम बालिका विद्यालय, और इसका ऑप्शन है श्रीमती संध्या सिन्हा, श्रीमती अघोर कामनी देवी, परमेश्वरी देवी या श्रीमती कौशल किशोर कामनी देवी। तो आपको बताना है कि बिहार में जो प्रथम बालिका विद्यालय की स्थापना की गई थी वो किसके द्वारा किया गया था, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी श्रीमती अघोर कामनी देवी। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं अपने अगले प्रश्न पे, लेकिन उससे पहले यह विद्यालय कहाँ स्थापित किया गया था यह भी जानना जरूरी है। तो यह विद्यालय पटना में स्थापित किया गया था। प्रथम बालिका विद्यालय की स्थापना श्रीमती अघोर कामनी देवी ने किया था, और यह कहाँ स्थापित किया गया था? तो यह पटना में स्थापित किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बिहार में प्रथम बालिका विद्यालय की स्थापना कब हुई थी? देखिए किसने किया था? तो श्री अघोर कामनी देवी ने किया था।
ठीक है, कहाँ किया था? तो पटना में स्थापित किया था प्रथम बालिका विद्यालय। लेकिन कब किया था ये अगला प्रश्न है, तो आपको बताना है कब किया था। ऑप्शन अठारह सौ अट्ठासी में, अठारह सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ नौ में या फिर उन्नीस सौ तीन में। तो जो पटना में प्रथम बालिका विद्यालय की स्थापना किया गया था वो अठारह सौ इक्यानवे में किया गया था। किसके द्वारा किया गया? तो श्रीमती अघोर कामिनी देवी के द्वारा किया गया। कहाँ किया गया? तो पटना में किया गया। यानी क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, चलिए अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बिहार में राष्ट्रीय चेतना के जागरण के मुख्य कारण थे। कौन कौन से कारण थे कि राष्ट्रीय चेतना जागृत हुई लोगों में बिहार में? ठीक है, ऑप्शन है ब्रिटिश विरोधी संघर्षों की पृष्ठभूमि, ब्रिटिश शासन की नीतियों के प्रति असंतोष, पाश्चात्य शिक्षा के प्रभाव और बंगाल में संगठित राष्ट्रीय संगठन। तो बिहार में जो राष्ट्रीय चेतना, राष्ट्र के प्रति चेतना जागृत हुई लोगों में, वो किस कारण हुई थी, उसका मुख्य कारण क्या था? तो ब्रिटिश विरोधी संघर्षों के पृष्ठभूमि, ये बिल्कुल सही है। ब्रिटिश शासन की नीतियों के प्रति असंतोष, ये भी है कि ब्रिटिश शासन जो नीति अपनाते थे उसमें उसके प्रति लोगों में असंतोष था, इसलिए लोगों में क्या हुआ, राष्ट्रीय चेतना की भावना जागृत हुई। पाश्चात्य शिक्षा का प्रभाव, ये भी है, बिल्कुल पाश्चात्य शिक्षा का प्रभाव लोगों पर पड़ा और बंगाल में संगठित राष्ट्रीय संगठन। तो ये चारों सही है और इसका आंसर क्या हो जाएगा, और ये चारों जिसमें होंगे यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, बिहार के प्रतिनिधि सर्वप्रथम किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सम्मेलन में भाग लिया था? बिहार के प्रतिनिधि ने किस वर्ष, बताना है, भारतीय राष्ट्रीय यानी आईएनसी के सम्मेलन में भाग लिया था। ऑप्शन है अठारह सौ पचासी में, अठारह सौ छियासी में, अठारह सौ सतासी में या अठारह सौ अठासी में। तो कब लिया था भारतीय प्रतिनिधि, बिहार के प्रतिनिधि ने कब लिया था? सबसे पहले बिहार के प्रतिनिधि लिया था, वो कब लिया था? तो वो लिया था अठारह सौ सतासी में। और नेशनल कांग्रेस यानी नेशनल कांग्रेस जो कांग्रेस पार्टी है उसका गठन कब हुआ था? तो ये हुआ था अठारह सौ पचासी में, ये भी आपको याद रखना है। चलिए, तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है अठारह सौ सतासी में बिहार के प्रतिनिधि सबसे पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सम्मेलन में भाग लिया था। ऑप्शन सी के साथ हम बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। आपको ये सेशन कैसा लग रहा है आप हमें कमेंट करके बताएं। साथ ही चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, ऐसे ही video आपके लिए हम लाते रहेंगे। ठीक है, बस लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। सब्सक्राइब करने से ही आपको हमें वो शक्ति मिलती है कि हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे सीरीज ला सकें और इस सीरीज को आप लोग प्यार दे रहे हैं और आगे भी देते रहिए। चलिए ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं कि बिहार के किस बड़े जमींदार ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की आर्थिक सहयोग प्रदान किया था। ऑप्शन है महाराज महाराज दरभंगा यानी दरभंगा महाराज, महाराजा हथुआ यानी हथुआ के महाराजा, महाराजा टिकारी या उपयुक्त सभी।
तो किस जमींदार ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के आर्थिक सहयोग किया था? तो ये किया था महा महाराजा दरभंगा ने, यानी दरभंगा के महाराज ने। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए के साथ हम बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। और हमारा अगला प्रश्न है, 1908 में बिहार प्रादेशिक सम्मेलन में पृथक बिहार प्रांत के गठन का प्रस्ताव किसने रखा था? ऑप्शन है अली इस्लाम, मजहरुल हक, फखरुद्दीन या फिर सच्चिदानंद सिन्हा। तो 1908 में बिहार प्रादेशिक सम्मेलन में पृथक बिहार प्रांत के गठन का प्रस्ताव ये रखा था फखरुद्दीन ने, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, पटना कॉलेज की स्थापना हुई। पटना कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है अठारह सौ उनहत्तर में, अठारह सौ तिरसठ में, अठारह सौ इकहत्तर में या अठारह सौ अठासी में। तो पटना कॉलेज की जो स्थापना की गई है वो किया गया है अठारह सौ तिरसठ में, वन एट सिक्स थ्री ईस्वी में किया गया है। ठीक है, किसकी? पटना कॉलेज की स्थापना। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बिहार में सदर अंजुमन ए हिंद नामक संस्था के संस्थापक कौन थे? कौन सा संस्था, कौन सा संस्था? तो अंजुमन ए हिंद। ठीक है, ऑप्शन है गजाधर प्रसाद, सर अली इमाम, पूर्णेंदु नारायण सिन्हा या मुंशी प्यारेलाल। तो जो बिहार में सदर अंजुमन ए हिंद नामक संस्था का स्थापना किया गया था वो किया था मुंशी प्यारेलाल ने, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए उन्होंने और क्या-क्या काम किया, तो यह संस्था तिलक या दहेज प्रथा की समाप्ति के लिए बनाई गई थी। कौन सी संस्था? अंजुमन ए हिंद। तिलक और दहेज के लिए समाप्ति के लिए ये बनाया गया था ये संस्था, और इसके संस्थापक थे मुंशी प्यारेलाल। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। और हमारा अगला प्रश्न है, दरभंगा में बंग भंग आंदोलन, कौन सा आंदोलन? बंग भंग आंदोलन के दौरान राखी बंधन दिवस मनाया गया। ऑप्शन है कब मनाया गया? 16 अक्टूबर 1905 को, 10 जनवरी 1906 को, 16 दिसंबर 1905 को या 16 अगस्त 1905 को। तो जब दरभंगा में बंग भंग आंदोलन हुआ था उस समय 16 अक्टूबर 1905 को, ठीक है, कब? 16 अक्टूबर 1905 को रक्षाबंधन दिवस यानी राखी बंधन दिवस मनाया गया। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए सही हो जाएगा। रक्षाबंधन दिवस मनाने का मतलब है कि सभी जो अंग्रेज लोग थे उनको दिखाया गया कि हम सब में एकता है, हम एक साथ मिलकर रहेंगे। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, अगले प्रश्न है। अगला प्रश्न कहता है, बिहार छात्र परिषद का गठन किया, कब किया गया था? किसने किया था? बिहार छात्र परिषद का गठन किया, किसने किया ये बताना है। ऑप्शन है राजेंद्र प्रसाद ने, ब्रज किशोर प्रसाद ने, महेश नारायण रे या हसन इमाम ने।
तो जो बिहार छात्र परिषद है उसके गठन किसने किया था? ये किया था राजेंद्र प्रसाद ने, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब चलते हैं अपने अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर तेईस की तरफ। आपको ये सेशन कैसा लग रहा है आप हमें कमेंट करके बताएं। साथ ही चैनल पे नए हैं तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन का जो बटन है उसे भी प्रेस कर ले ताकि हमारे हर आने वाले video का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। ये सेशन वो सेशन है जो आपको बिहार gk जीएस स्पेशल के लिए है, जो अभी जो एग्जाम होने वाला है bpsc के थ्रू टीचर बहाली का, उसमें जो प्राइमरी का जिस तरफ से अखबार के माध्यम से बताया जा रहा है, प्राइमरी का जो बहाली है उसमें सौ प्रश्न आएंगे, वो भी gk जीएस के, मतलब आपके gk जीएस से बहुत सारे प्रश्न होने के चांसेस है। तो आपको ये सेशन जरूर देखना चाहिए और अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दे जो एक तो bpsc की तैयारी करते हैं, बिहार bpsc की तैयारी करते हैं, और जो टीचर, टीचर की बहाली होने वाली bpsc की थ्री उसके भी बहाली कर बहाली में जो भाग लेंगे उनके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है ये सेशन। तो चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं और हमारा अगला प्रश्न है, बिहार प्रांतीय सम्मेलन का पहला अधिवेशन उन्नीस सौ आठ में कहाँ हुआ था? किसका? बिहार प्रांतीय सम्मेलन का पहला अधिवेशन। ऑप्शन है पटना, भागलपुर, मुजफ्फरपुर या दरभंगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आप हमें बताइए। सही आंसर हो जाएगा बिहार प्रांतीय सम्मेलन जो कब हुआ था? उन्नीस सौ आठ में हुआ था। यहाँ से बनेगा आपको एक प्रश्न, ठीक है, कि बिहार प्रांतीय सम्मेलन का पहला अधिवेशन कहाँ हुआ? तो ये हुआ था पटना में। ऑप्शन क्या हो जाएगा? एक। लेकिन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ आठ में। ये प्रश्न भी देगा आपको एक नंबर। ठीक है, चलिए चलते हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? पटना इसका सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पच्चीस, बिहार प्रांतीय सम्मेलन के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष थे। अब बताना है इसके अध्यक्ष कौन थे। पहला प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? तो ये हुआ था उन्नीस सौ आठ में। कहाँ हुआ था? तो ये पटना में हुआ। ये दो चीज़ें तो आपको पता चल गई, ये दो नंबर का है, ठीक है, दो चीज़ें आपको पता चल। लेकिन तीसरा चीज़ है इसके अध्यक्ष कौन थे, ये अब आपको बताना है अगले प्रश्न में। ऑप्शन है ब्रज किशोर प्रसाद, बसंती चंद्र सिन्हा, सर अली इमाम या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो प्रांतीय सम्मेलन हुआ था प्रथम अधिवेशन, इसके प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष थे सर अली इमाम। ठीक है, कौन थे? सर अली इमाम, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, बापू बाबू दीप नारायण सिंह के प्रयत्नों से बिहार प्रांतीय सम्मेलन का दूसरा अधिवेशन कहाँ हुआ था? ठीक है, ऑप्शन है भागलपुर, छपरा, आरा या पटना। तो आप सभी जान गए कि पहला अधिवेशन कहाँ हुआ था, तो ये हुआ था पटना में। ठीक है, इसके अध्यक्ष कौन थे? तो सर अली इमाम इसके अध्यक्ष थे। कब हुआ था? तो उन्नीस सौ आठ में हुआ था। अब बताना है जो दूसरा अधिवेशन हुआ था वो किसके प्रयत्न से हुआ था और किसके प्रयत्न से? तो ये तो यहाँ आपको दे रखा है कि किसके प्रयत्न से, ये एक नंबर का प्रश्न यहीं से बनता है। किसके प्रयत्न से? तो बापू, बाबू दीप नारायण सिंह के प्रयत्न से। लेकिन ये कहाँ हुआ था ये आपको बताना है। तो ऑप्शन है भागलपुर, छपरा, आरा और पटना। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये हुआ था भागलपुर में, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं इसके बारे में क्या कुछ कहा गया है। यह अधिवेशन 9 और 10 अप्रैल, यहाँ गलती प्रिंटेड है, 9 और 10 अप्रैल है, ठीक है, अप्रैल लिखा है, 9 और 10 अप्रैल 1909 कब हुआ था? 9 और 10 अप्रैल 1909 को हुआ था, ठीक है। तथा इसकी अध्यक्षता सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी, ठीक है। जो दूसरा प्रांतीय सम्मेलन हुआ था उसका अधिवेशन किसने किया था? अधिवेशन का अध्यक्षता किया था सच्चिदानंद सिन्हा ने। और ये कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था भागलपुर में, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। बिहार टाइम्स नामक पत्र का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन है अठारह सौ सड़सठ, अठारह सौ अंठानवे, उन्नीस सौ एक या अठारह सौ चौरानवे। तो बिहार टाइम्स नामक नामक पत्र का प्रकाशन ये शुरू हुआ था अठारह सौ चौरानवे से, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। बिहार टाइम्स ने बिहार को एक अलग प्रांत गठन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ठीक है। चलिए अगला चलते हैं अगला प्रश्न पे, और हमारा अगला प्रश्न क्या कहता है? तो प्रश्न है महेश नारायण प्रथम संपादक थे, किसके संपादक थे ये आपको बताना है, मतलब किस पत्रिका के संपादक थे, कौन? महेश नारायण। ऑप्शन है बिहार हेराल्ड, बिहार हेराल्ड के, बिहार टाइम्स के, पोल पोयोनियर के, या इनमें किसी के नहीं। तो जो महेश नारायण है वो प्रथम संपादक थे किसके? बिहार टाइम्स पत्रिका के। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं इसके बारे में क्या कहा जा रहा है। तो बिहार टाइम्स पत्र का प्रकाशन अठारह सौ चौ, अठारह सौ चौरानवे में श्री सच्चिदानंद सिन्हा, महेश नारायण तथा कृष्ण सहाय ने शुरू किया था। किसने किसने? सच्चिदानंद सिन्हा, आपको ये तीनों नाम याद रखने पड़ेंगे, महेश नारायण और कृष्ण सहाय ने, कृष्णा सहाय ने शुरू किया था। महेश नारायण को इसका संपादक बनाया गया था, ठीक है। तो किस न्यूज़पेपर के, किस अखबार का, किस पत्रिका का? बिहार टाइम्स के पत्रिका का। चलिए आगे चलते हैं, अगला पॉइंट देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। बिहार टाइम्स का नाम बदलकर bihari रखा गया था, कब रखा गया था? अठारह सौ अंठानवे में, अठारह सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ छः में या उन्नीस सौ पाँच में। तो बिहार टाइम्स का नाम बदलकर bihari रखा गया, ये उन्नीस सौ छः में रखा गया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी के प्रथम अध्यक्ष थे, कौन थे? ऑप्शन है नवाब सरफराज हुसैन खां, राजेंद्र प्रसाद, मज मजमरुल हक या डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा।
और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी के प्रथम अध्यक्ष थे, वो कौन थे? तो वो थे नवाब सरफराज हुसैन खां। यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में देख लेते हैं। सोनपुर मेला के अवसर पर, सोनपुर मेला कहाँ लगता है? ये बिहार में लगता है सोनपुर मेला, ठीक है। सोनपुर मेला के अवसर पे 1908 में नवाब सरफराज हुसैन खां की अध्यक्षता में एक सभा हुई, जिसमें प्रांतीय कांग्रेस कमेटी का गठन किया गया, ठीक है। तो चलते हैं अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, बिहार हेराल्ड के संपादक थे कौन थे? महेश नारायण, गुरु प्रसाद सेन, सच्चिदानंद सिन्हा या कृष्णा सहाय। तो आपको बताना है बिहार हेराल्ड के संपादक कौन थे? तो ये थे गुरु प्रसाद सेन, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। और जो बिहार हेराल्ड ये पत्रिका है, ये कौन सी पत्रिका थी? तो ये इंग्लिश पत्रिका थी, अंग्रेजी में छपती थी, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, bihari छात्र सम्मेलन हुआ कहाँ हुआ था? भागलपुर में, छपरा में, आरा में या पटना में? तो bihari सम्मेलन, bihari छात्र सम्मेलन ये हुआ था पटना में, यानी यह सम्मेलन 1906 में पटना कॉलेज में हुआ, जिसका सभापति, सभापति कौन था? सरफुद्दीन थे, ठीक है ना। चलिए, और कहाँ हुआ था? पटना में, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1912 में अधिवेशन कहाँ हुआ था? ठीक है, कब? 1912 में। ऑप्शन है गया, भागलपुर, फैजपुर या बांकीपुर पटना। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आईएनसी का जो 1912 में अधिवेशन हुआ वो हुआ था बांकीपुर, और बांकीपुर पड़ता है कहाँ? पटना में पड़ता है। और ये कैमा अधिवेशन था, तो ये सत्ताईसवां अधिवेशन था किसका? आईएनसी का। यानी कि इस प्रश्न से आपको क्या मिलता है? आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन कहाँ हुआ? तो बांकीपुर पटना में हुआ था। कब हुआ? तो 1912 में हुआ था, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1912 के बांकीपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, अब बताना है किसने किया था, ठीक है। सत्ताईसवां अधिवेशन कहाँ हुआ? बांकीपुर पटना। कब हुआ? 1912। लेकिन अब बताना है कि इसके अध्यक्ष कौन थे, और इसका ऑप्शन है सैयद हसन इमाम ने, राजेंद्र प्रसाद ने, आर एन मधोलकर ने या एनी बेसेंट ने। तो किसने किया था? तो जो सत्ताईसवां अधिवेशन हुआ कहाँ? बांकापुर, बांकीपुर पटना में, उसके अध्यक्ष थे, यानी उसका अध्यक्षता किया था आर एन मधालकर ने, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, तो इसका आंसर क्या रहा? सी ऑप्शन इसका सही आंसर रहा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न में, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, Examdwar चैनल को सब्सक्राइब कर ले, video को एक दूसरे के व्हाट्सअप, फेसबुक, इन सभी ग्रुप में आप ज़रूर शेयर कर दें। हम आपके साथ बने रहेंगे। आपको बने रहने के लिए बस करना इतना है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है। कोई इसके लिए पैसा नहीं लेगा, कोई कुछ नहीं लेगा, बस सब्सक्राइब करना है और video देखते रहें और ये सीरीज आता रहेगा आपके लिए, तब तक आता रहेगा जब तक आपका एग्जाम ख़त्म नहीं होता। हम आपके एग्जाम के साथ साथ रहेंगे, एग्जाम चलता रहेगा, हम आपके साथ रहेंगे। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, भारत से कांग्रेस का एक प्रतिनिधिमंडल 1914 में इंग्लैंड भेजे गए, जिसमें शामिल दो bihari नेता थे। कौन थे? अली इमाम एवं हसन इमाम, राजेंद्र प्रसाद एवं ब्रजकिशोर प्रसाद, मजहरुल हक एवं सच्चिदानंद सिन्हा या महेश नारायण एवं सरफुद्दीन। तो जो भारत से कांग्रेस का एक प्रतिनिधिमंडल 1914 में, कब? 1914, 1914 में इंग्लैंड भेजा गया, उसमें कौन दो bihari नेता को शामिल किया गया था? तो उसमें शामिल किया गया था मजहरुल हक एवं सच्चिदानंद सिन्हा को, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए चलते हैं अब अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, पटना विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? ऑप्शन है 1916 में, 1917 में, 1918 में या 1919 में। तो पटना विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी 1917 में, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 36, बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी का गठन किस वर्ष हुआ था? कौन से? बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी का गठन। ऑप्शन है 1906 में, 1908 में, 1912 में या 1914 में। तो जो बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी का गठन किया गया था वो किया गया था 1908 में, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अपने अगले प्रश्न पे। आपको ये सेशन कैसा लग रहा है आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं। आपसे हमने एक प्रश्न पूछा था कि जो स्टूडेंट बिहार के सभी स्टूडेंट को स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड दिया जाता है उसमें कितनी राशि दी जाती है, तो आपको याद रखना है 4 लाख रुपए तक का लोन दिया जाता है। ठीक है, 4 लाख रुपए। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, बिहार में सबसे पहले स्थापित विश्वविद्यालय का नाम बताइए। ऑप्शन है पटना विश्वविद्यालय, मगध विश्वविद्यालय, बिहार विश्वविद्यालय या फिर वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय। तो बिहार में सबसे पहले विश्वविद्यालय जो स्थापित किया गया था वो क्या था? पटना विश्वविद्यालय। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए इसके बारे में जान लेते हैं। पटना विश्वविद्यालय की स्थापना 1917 में किया गया। कब किया गया? तो पटना विश्वविद्यालय की स्थापना 1917 में। मगध विश्वविद्यालय का स्थापना उन्नीस सौ बासठ में और बाबा साहेब अंबेडकर विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया और लास्ट में किया गया वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है। तो इस तरह से कौन सबसे पुराना कौन सा है, तो ये है पटना विश्वविद्यालय, जिसका स्थापना किया गया था उन्नीस सौ सत्रह में। उसके बाद मगध विश्वविद्यालय उन्नीस सौ बासठ में, उसके बाद बाबा साहेब अंबेडकर विश्वविद्यालय उन्नीस सौ इक्यावन में, और लास्ट में किया गया था वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे में वन नाइन नाइन टू। तो ये उन्नीस सौ सत्रह में पटना विश्वविद्यालय का किया गया था और ये सबसे पहला स्थापित विश्वविद्यालय था, ठीक है। तो ऑप्शन ए के साथ हम बढ़ेंगे अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, बिहार में कब होम रूल लीग स्थापित किया गया? ऑप्शन है सोलह दिसंबर उन्नीस सौ सोलह को, सोलह दिसंबर उन्नीस सौ अठारह को, सोलह दिसंबर उन्नीस सौ उन्नीस को या पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ पंद्रह को। तो बिहार में होम रूल लीग स्थापित किया गया था, ये सोलह दिसंबर उन्नीस सौ सोलह का किया गया, यानी क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। बांकीपुर यानी पटना की एक सभा में सोलह दिसंबर उन्नीस सौ सोलह को होम रूल लीग स्थापित करने का निर्णय लिया गया। कहाँ? पटना, पटना के बांकीपुर में। कब? सोलह दिसंबर उन्नीस सौ सोलह को। मजहरुल हक को अध्यक्ष बनाया गया था इस लीग का, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, बिहार में होम रूल आंदोलन के संस्थापक थे कौन थे? ऑप्शन है सच्चिदानंद सिन्हा, मजहरुल हक, एनी बेसेंट या राजेंद्र प्रसाद। तो बिहार में जो होम रूल आंदोलन किया गया था उसके अध्यक्ष थे मजहरुल हक, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, होम रूल आंदोलन के दौरान श्रीमती एनी बेसेंट पटना आई, कब आई थी ये बताना है। अठारह जुलाई एवं पच्चीस अगस्त उन्नीस सौ अठारह को, अठारह जनवरी एवं पच्चीस फरवरी उन्नीस सौ अठारह को, या अठारह एवं पच्चीस मार्च उन्नीस सौ अठारह को, या फिर अठारह अप्रैल एवं पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ अठारह को। तो जो होम रूल चल रहा था उसके दौरान श्रीमती एनी बेसेंट जो पटना आई थी वो आई थी अठारह अप्रैल एवं पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ अठारह को, यानी क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, अठारह अप्रैल एवं पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ अठारह। अगला प्रश्न देखते हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में सर्वप्रथम भाग लिया था? किसने? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस के किस अधिवेशन में सबसे पहले उन्होंने भाग लिया था? मतलब पहली बार वो कब, पंडित जवाहरलाल नेहरू कब भाग लिए थे और कहाँ के अधिवेशन में? ऑप्शन है गया के, बांकीपुर पटना के, फैजपुर के या मद्रास के। तो पंडित ज-, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में भाग लिया था सर्वप्रथम? तो वो बांकीपुर पटना में जो अधिवेशन हुआ था उसमें उन्होंने भाग लिया था, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं अब अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, पटना होम रूल लीग के किस नेता ने विजयदशमी के दिन भारत माता की पूजा प्रारंभ करने का विचार रखा था? पटना होम रूल लीग के, ठीक है, किस दिन? विजयदशमी के दिन। ऑप्शन है मजहरुल हक, सच्चिदानंद सिन्हा, राय पूरन चंद या पुनेंद्र नारायण सिन्हा। तो जो भारत माता की पूजा करने का प्रारंभ करने का विचार रखा था, ये रखा था राय पूरन चंद ने, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए इसके बारे में जान लेते हैं। Rai Puran Chand Patna home rule league के सहकारी सचिव थे, ठीक है। 1918 में इनकी मृत्यु हो गई, जिसके कारण वे इस संबंध में कुछ ज़्यादा नहीं कर सके। इसे कार्यान्वित किया और उनके दो पुत्र राय बलदेव प्रसाद और राय दामोदर प्रसाद ने, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और हमारा अगला प्रश्न है, बिहार के किस जिले में होम रूल का प्रचार नहीं हुआ? ऑप्शन है पटना, मुजफ्फरपुर, चंपारण या सारण। तो वो कौन सा कौन सा जिला है? वो है चंपारण, जिसमें होम रूल का प्रचार नहीं किया गया था, नहीं हो पाया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी के साथ हम बढ़ेंगे आगे। मुजफ्फरपुर जिला होम रूल की स्थापना की किसने किया था? जनकधारी प्रसाद ने, चंद्रवंशी प्रसाद ने, ब्रजकिशोर प्रसाद ने या सच्चिदानंद सिन्हा ने। तो मुजफ्फरपुर जिला होम रूल की स्थापना जनकधारी प्रसाद ने किया था, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए के साथ हम बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। और हमारा अगला प्रश्न है, बिहार में गो हत्या रोकने के लिए गो रक्षिणी सभाओं की स्थापना किस वर्ष में हुआ था? ऑप्शन है अठारह सौ सतहत्तर, अठारह सौ बिरासी, अठारह सौ तिरानवे या अठारह सौ संतानवे। तो गो हत्या को रोकने के लिए गो रक्षिणी सभा की जो स्थापना किया गया था वो किया गया था अठारह सौ तिरानवे में, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी के साथ हम बढ़ेंगे अगले प्रश्न पे, ठीक है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा अठारह सौ तिरानवे। अब देखते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर है हमारा 46। बिहार बंगाल से अलग हुआ, कब अलग हुआ? ऑप्शन है 1910 में, 1912 में, 1921 में या उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो बिहार को बंगाल से कब अलग किया गया? ये किया गया था 1912 में, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। बिहार में उड़ीसा भी सम्मिलित था। जब बिहार को 1912 में जब बिहार को बंगाल से अलग किया गया उस समय क्या था? उड़ीसा बिहार में शामिल था, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। गो रक्षा के मुद्दे पर बिहार के शाहाबाद, गया, पटना जिलों में भयानक हिंदू मुस्लिम दंगे हुए, ये कब हुए थे? ऑप्शन है 1917 में, 1919 में, उन्नीस सौ उनचालीस में या 1946 में। तो गो रक्षा के मुद्दे पर बिहार के शाहाबाद, गया और पटना जिला में जो भयानक हिंदू मुस्लिम एक दंगा हुआ था वो हुआ था 1917 में, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, बिहार में अलग प्रांत के लिए आंदोलन जिसके परिणाम स्वरूप वर्ष 1911 में बिहार एवं उड़ीसा के नए प्रांत का निर्माण हुआ का नेतृत्व किया था, किसने किया था? ऑप्शन है सच्चिदानंद सिन्हा ने, अनुग्रह नारायण सिंह ने, जेबी कृपलानी ने या बिरसा मुंडा ने। तो बिहार में अलग प्रांत के लिए आंदोलन वर्ष 1911 में बिहार एवं उड़ीसा के लिए निर्माण के लिए हुआ था, का नेतृत्व किसने किया था? ये किया था सच्चिदानंद सिन्हा ने। यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बिहार शासन के दौरान बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा किस वर्ष प्राप्त हुआ? ब्रिटिश शासन के दौरान, ठीक है, ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा कब दिया गया? ऑप्शन है 1905 में, 1912 में, 1936 में या 1946 में। तो बिहार को बंगाल से अलग किया गया, उसी वर्ष बिहार को क्या अलग प्रांत का दर्जा दिया गया? ये दिया गया 1912 में। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, 1911 तक बिहार निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत था? ऑप्शन है कलकत्ता प्रांत, केंद्रीय प्रांत, उत्तरी प्रांत या बंगाल महाप्रांत। ठीक है, तो 1911 तक बिहार किसके अंतर्गत था? ये था बंगाल महाप्रांत के, और 1912 में अलग हुआ तो इसको एक अलग अपना दर्जा दिया गया राज्य का। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option D. अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 51, इक्यावन, कांग्रेस की अखंडता में वृद्धि करने हेतु 1912 में बांकीपुर पटना बिहार की सभा में डेलीगेट शुल्क घटाकर कितना किया गया था? ठीक है, और इसके ऑप्शन है बीस, बीस रुपये से दस रुपये किया गया, दस रुपये से पाँच रुपये किया गया और पचास रुपये से चालीस रुपये किया गया या पाँच रुपये से एक रुपया किया गया। तो कांग्रेस की अखंडता में, मतलब कांग्रेस नहीं टूटे, इसके वृद्धि करने के लिए 1912 में जो बांकीपुर पटना में जो अधिवेशन हुआ था उसके मुताबिक डेलीगेशन शुल्क घटाकर कितना किया गया? तो पाँच रुपये से घटाकर एक रुपया किया गया। जो डेलीगेशन चार्ज पाँच रुपये से घटाकर कितना किया गया? एक रुपये किया गया। चलते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 52, 12 दिसंबर 1911 को किस ब्रिटिश राजा ने बंगाल से पृथक कर बिहार, जिसमें उड़ीसा भी शामिल था, प्रांत के गठन की घोषणा की? कब? 12 दिसंबर 1911 को इसकी घोषणा किया गया था। ठीक है, याद रखना है 12 दिसंबर 1911 को घोषणा किया गया था कि बिहार को बंगाल से अलग किया गया और ये हुआ कब? 1912 में अलग हुआ था बिहार बंगाल से, याद रखना है। चलिए चलते हैं, देखते हैं इस प्रश्न का आंसर। तो ये प्रश्न था 12 दिसंबर 1911 को किस ब्रिटिश राजा ने बंगाल से पृथक कर बिहार प्रांत की गठन की घोषणा की थी? जॉर्ज द्वितीय ने, एलिजाबेथ प्रथम ने, जॉर्ज पंचम ने या जॉर्ज षष्ठम ने? तो जो 12 दिसंबर 1911 को घोषणा किया गया कि बिहार को अलग कर दिया जाएगा बंगाल से, ये किया था जॉर्ज पंचम ने, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में सबसे पहले कहाँ छात्र संगठन या सम्मेलन का गठन हुआ था? तो सबसे पहले छात्र सम्मेलन या छात्र गठन कहाँ किया गया था भारत में? ऑप्शन है महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, बिहार या मध्य प्रदेश। तो ये किया गया था बिहार में, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अब चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, कलकत्ता उच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने वाले प्रथम bihari थे, कौन थे? अब्दुल बारी, फखरुद्दीन, बलदेव सहाय या सच्चिदानंद सिन्हा। तो कलकत्ता उच्च न्यायालय में न्यायाधीश के पद पर नियुक्त होने वाले प्रथम bihari थे फखरुद्दीन। ठीक है, कौन थे? फखरुद्दीन, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। और इनकी नियुक्ति कब हुई थी? तो ये हुआ था 1907 में, मुख्य न्यायाधीश के पद पर ये नियुक्त हुए थे। कब? कलकत्ता उच्च न्यायालय में। कब? 1907 में। फखरुद्दीन आपको याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार प्रांत का विधिवत उद्घाटन जिसकी राजधानी पटना बनी कब हुआ था? 1 अप्रैल 1912 को, 1 अप्रैल 1901 को, 1 जनवरी 1912 को, या इनमें किसी का नहीं। तो बिहार प्रांत का विधिवत उद्घाटन, देखिए बिहार प्रांत को बंगाल से अलग करने का निर्णय किसका था? जॉर्ज पंचम था। कब था? तो ये था 1911 में था। ठीक है, उसने ये फरमान सुनाया, उसने ये कहा कि 1911 में ये बातें कही कि बिहार को बंगाल से अलग कर दिया जाएगा, जिसमें क्या होगा? उड़ीसा शामिल होगा। और ये हुआ कब? तो ये 1912 में हुआ था। और जो ओरिजिनली मतलब उद्घाटन कब किया गया जिसकी राजधानी पटना बनी, तो ये किया गया था 1 अप्रैल 1912 को, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं अपने अगले प्रश्न पे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 27वां अधिवेशन किस स्थान पर हुआ था? ऑप्शन है भागलपुर, पटना, रांची या बांकीपुर। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 27वां अधिवेशन ये बांकीपुर पटना में हुआ था। अब कब हुआ था? 1908 में हुआ था, हमने आपको इससे पहले प्रश्न में बताया है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। ये हमारा बिहार में क्रांतिकारी राष्ट्रवाद का प्रथम चरण शुरुआत होगा और इसके हम कुछ प्रश्नों को करेंगे। ठीक है, चलते हैं।
करते हैं बिहार में क्रांतिकारी राष्ट्रवाद के पहले प्रश्न का। आपको ये सेशन कैसा लग रहा है आप हमें कमेंट करके बताएं। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, video को लाइक और शेयर कर दें। आपके सब्सक्रिप्शन बटन के प्रेस करने के बाद ही हमें पता चलता है कि आप हमसे जुड़े हुए हैं। साथ ही अगर कमेंट करेंगे तो हमें पता चलेगा आप कहां से ये video देख रहे हैं, ज़िले का नाम कमेंट करिए, ठीक है। और ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आपको नोटिफिकेशन तभी मिलेगा जब आप सब्सक्राइब करेंगे और साथ ही एक बेल आइकन है उसे प्रेस करेंगे। तो चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बिहार में श्री इंद्रनाथ नंदी एवं कुछ अन्य क्रांतिकारियों ने किसकी सहायता से क्रांतिवाद का प्रचार किया था? ऑप्शन है मैजिक पत्र, मैजिक लालटेन, लाल पत्र या इनमें कोई नहीं। तो इंद्रनाथ नंदी और कुछ अन्य क्रांतिकारियों ने मैजिक लालटेन की मदद से क्रांतिवाद का प्रचार किया था, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। बंगला दैनिक हितवादी का उप संपादक था, कौन था? सर्वाराम गणेश देवस्कर, शांति नारायण, राजनारायण वसु या फिर वारिंद्र घोष। तो बंगला दैनिक हितवादी का उप संपादक था सर्वाराम गणेश देवस्कर, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं अब अगले प्रश्न की तरफ। बिहार में सितंबर 1915 में लिबर्टी लीफलेट्स बांटने में कौन थे? ऑप्शन है इंद्रनाथ नंदी एवं भूपेंद्र दत्त, खुदीराम एवं प्रफुल्ल चाकी, बंकिम चंद्र मित्र एवं अखिल चंद्र दास गुप्ता या इनमें कोई नहीं। तो जो दो 1915 में लिबर्टी लीफलेट्स बांटने में कौन कौन शामिल थे? तो ये थे बंकिम चंद्र मित्र एवं अखिल चंद्र दास गुप्ता, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। बंकिम चंद्र मित्र की गिरफ्तारी हुई, कब हुई थी? 1912 में, 1913 में, 1914 में या 1915 में? तो बंकिम चंद्र मित्र की गिरफ्तारी हुई थी 1915 में, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, बंकिम चंद्र मित्र की गिरफ्तारी कब हुआ था? 1915 में। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। बिहार में विभिन्न स्थानों पर किसने क्रांतिकारी भाषण दिया? और इसके ऑप्शन है स्वामी सतदेव, स्वामी भक्त, स्वामी महादेव या स्वामी सत्यव्रत। तो विभिन्न स्थानों पर क्रांतिकारी भाषण ये किसने दिया था? तो ये दिया था स्वामी सतदेव ने, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर सिक्स, बिहार में क्रांतिकारी संदेशवाहक तथा क्रांतिकारी दल का सुविख्यात सदस्य कामता प्रसाद कहाँ के थे? पटना, बेतिया, शाहाबाद या मुजफ्फरपुर? तो जो बिहार में क्रांतिकारी संदेशवाहक और क्रांतिकारी दल का सुविख्यात जो सदस्य थे वो कामता प्रसाद, वो कहाँ के थे? वो थे मुजफ्फरपुर के। यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला चलता है, अगला प्रश्न पे चलते हैं हम लोग। श्री राम विनोद सिंह किस क्रांतिकारी दल की शाखा का था? ऑप्शन है पटना, रोहतास, भागलपुर या मुंगेर। तो श्री राम विनोद सिंह वो भागलपुर क्रांतिकारी दल की शाखा के थे। ठीक है, आइए बारे में इनके दे, देख लेते हैं। भागलपुर शाखा का सक्रिय सदस्य थे और मुजफ्फरपुर शाखा में भर्ती हुआ था। मुजफ्फरपुर शाखा में इनका भर्ती हुआ था और ये कहाँ के सक्रिय सदस्य थे? तो भागलपुर शाखा के सक्रिय सदस्य थे। किसके? क्रांतिकारी दल के। ठीक है, यानी क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन? इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, भागलपुर के थे। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, पटना से प्रकाशित कौन सा अखबार में क्रांतिकारी विचार प्रकट किया गया था? ऑप्शन है पाटलिपुत्र, क्रांतिकारी, अपनी मर्जी या इंडियन ब्लू। तो पटना से प्रकाशित जिस अखबार में क्रांतिकारी विचार प्रकट किया गया था वो था पाटलिपुत्र, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, पटना में 1913 में अनुशीलन समिति की एक शाखा की स्थापना किसने की थी? कौन सी समिति? अनुशीलन समिति। रेवती नाग, यदुनाथ सरकार, सचिंद्रनाथ सन्याल या के एन सिंह। तो अनुशीलन की शाखा का जो स्थापना किया था वो किया था सचिन सचिनंद्र सन्याल, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए अब चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। 30 अप्रैल 1908 के मुजफ्फरपुर बम कांड, कौन सा? मुजफ्फरपुर बम कांड 30 अप्रैल 1908 में किसकी हत्या का प्रयास किया गया था? जॉर्ज किंग्सफोर्ड, पिंगले केनेडी, उपयुक्त दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो किसकी हत्या, जो बम चलाया गया था 30 अप्रैल 1908 को मुजफ्फरपुर में, वो किसकी हत्या के लिए किया गया था? तो वो किया गया था जॉर्ज किंग्सफोर्ड के। ठीक है, किंग्सफोर्ड के लिए ये बम चलाया गया था, लेकिन ये उसको नहीं लगा था। ठीक है, इस कांड में गलती से वकील पिंगले केनेडी की पत्नी और पुत्री की मृत्यु हो गई थी और जिसके लिए ये बम चलाया गया था वो क्या हो गया था? वो बच गया था। ठीक है, चलिए।
अगला प्रश्न है, तो इसका आंसर क्या हो गया? इसका आंसर हुआ ऑप्शन ए। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, मुजफ्फरपुर बम कांड को अंजाम दिया था, किसने दिया था? कामता प्रसाद एवं भूपेंद्र दास, भूपेंद्र दत्त ने, सचिंद्र सान्याल एवं बारिंद्र कुमार घोष ने, या खुदीराम बोस एवं प्रफुल्ल चाकी ने, या इनमें से कोई नहीं। तो मुजफ्फरपुर बम कांड जो अभी हमने इस प्रश्न में बात किया कि कब, 30 अप्रैल 1908 को मुजफ्फरपुर बम कांड, ठीक है, 30 अप्रैल 1908 को जो बम चलाया गया था, ठीक है, किसके लिए, किसके मृत्यु के लिए? ये जॉर्ज किंग्सफोर्ड की मृत्यु के लिए चलाया गया था मुजफ्फरपुर में, ठीक है, कब? 30 अप्रैल 1908 को। लेकिन इसमें मृत्यु किसकी हो गई? तो ये गलती से वकील किंगले केनेडी और उनकी पत्नी और पुत्री की, किंगले केनेडी की पत्नी और पुत्री की मृत्यु हो गई, लेकिन किंग्सफोर्ड की मृत्यु नहीं हुई थी। और इसको बम को चलाया किसने था? तो खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने चलाया था। किसने? खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने। प्रफुल्ल चाकी जब अंग्रेजों ने देखा कि उन्होंने बम चलाया है तो उन्होंने उन लोगों का पीछा किया। खुदीराम बोस जो बहुत कम उम्र के थे वो दौड़ते दौड़ते कहीं और निकल गए और ये इनको पकड़ लिया गया प्रफुल्ल चाकी को, ठीक है, प्रफुल्ल चाकी को पकड़ लिया गया। लेकिन इन्होंने जब देखे कि ये चूँकि उनसे अंग्रेज़ों से पकड़ने वाले हैं, पकड़ा जाते, तो इन्होंने अपने पिस्टल निकालकर खुद को ही गोली मार लिया था। इन्होंने कहा कि अंग्रेज़ों के गोली से, अंग्रेज़ों के हाथों मरने से अच्छा है खुद के हाथों मर जाए, और इन्होंने खुद को गोली मार लिया था कि अंग्रेज़ इनको कोई सज़ा ना दे पाए, यानी अंग्रेज़ से ये ना मर पाए, अंग्रेज़ की गोली ना खाइए, इसके लिए इन्होंने खुद को गोली मार लिया था, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, मुजफ्फरपुर बम कांड 1908 का दोषी ठहराकर किसे फांसी की सजा दी गई थी? तो इन्होंने जो प्रफुल्ल चाकी थे इनको तो क्या हुआ, इन्होंने खुद को गोली मार लिया था, लेकिन भागते भागते खुदीराम बोस बहुत दूर निकल गए और इनको लास्ट में पकड़ लिया गया, ठीक है, और बाद में इनको क्या, खुदीराम बोस को फांसी की सजा दी गई थी। तो मुजफ्फरपुर बम कांड 1908 का दोषी ठहराकर किसे फांसी की सजा दी गई, ये दिया गया था खुदीराम बोस को, यानी क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। खुदीराम बोस को फांसी की सजा दी गई और ये पकड़ा ना सके इसके लिए प्रफुल्ल चाकी ने खुद को गोली मार लिया था, तो ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए, किसकी हत्या के लिए इन्होंने बम फेंका था? जॉर्ज किंग्सफोर्ड, लेकिन क्या हुआ, वो मरा नहीं था, वो बच गया था, उनके गाड़ी पर बम नहीं गिरा था, ठीक है। चलिए चलते हैं, फिर भी इन लोगों को एक को फांसी दे दी गई और दूसरे ने खुद को गोली मार ली ताकि वो अंग्रेज़ों के हाथे इतना अंग्रेज़ों के हाथे ना मरे, इसके लिए। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, मुजफ्फरपुर बम कांड के एक अन्य दोषी प्रफुल्ल चाकी से संबंधित कौन सा कथन सत्य है? उन्हें फांसी दी गई, उसे आजीवन कारावास की सजा दी गई, उसने गिरफ्तार होने की अपेक्षा मृत्यु को अपनाकर श्रेयस्कर समझा और गोली मारकर आत्महत्या कर ली, यह उपयुक्त में से कोई नहीं। अगर हमने अभी इससे पहले ही आपको बताया कि दो लोग थे जिन्होंने बम फेंका था, कि जॉर्ज, जॉर्ज किंग्सफोर्ड की मृत्यु के लिए, लेकिन वो तो बच गया। लेकिन खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी दोनों, एक को खुदीराम बोस को बम फेंकने के एवज में क्या अंग्रेजों ने फांसी की सज़ा सुना दी, उन्हें फांसी दे दिया गया। और प्रफुल्ल चाकी जो, जो पकड़े जाते अंग्रेजों के हाथे, उन्होंने सोचा कि पकड़े जाने से अच्छा है खुद को गोली मार लो, और उन्होंने क्या किया था, खुद को गोली मार लिया था। ऑप्शन सी, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए इसके बारे में क्या लिखा है हम पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। उन्हें गिरफ्तार होने की अपेक्षा मृत्यु को अपनाकर अपनाना श्रेयस्कर समझा। मतलब उन्होंने लगा कि हम गिरफ्तार हो जाएंगे, अंग्रेज सजा देंगे, उनके गोली से मर, उनके गोली के, उनके हाथों मरने से अच्छा है खुद के हाथों मर, मार लिया जाए, खुद के हाथों से मारा जाए। और उन्होंने गोली निकालकर अपनी आत्महत्या कर ली थी। ठीक है, तो दोनों को, एक ने आत्महत्या कर ली, दूसरे को फांसी की सजा दी गई खुदीराम बोस को। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। प्रफुल्ल चाकी ने 2 मई 1908 को गोली मारकर आत्महत्या की थी। कब? 2 मई 1908 को। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, बिहार के क्रांतिकारी नेता खुदीराम बोस को फांसी दी गई थी। किसको? खुदीराम बोस को। किस लिए? वो उन्होंने बम चलाया था किंग्स जॉर्ज किंग्सफोर्ड की गाड़ी पर, लेकिन वो गाड़ी पर लगा नहीं था, किसी और की मृत्यु हो गई थी। वकील पिंगले की पत्नी और उनकी बेटी की मृत्यु हो गई थी। ठीक है, तो कब, कब फांसी दी गई थी? ऑप्शन है 13 जुलाई 1908 को, 11 अगस्त 1908 को, 1 दिसंबर 1908 को या 11 अगस्त 1909 को। तो बिहार के क्रांतिकारी नेता खुदीराम बोस को फांसी दिया गया, वो कौन सा दिन था? वो था 11 अगस्त 1908, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, बिहार के क्रांतिकारी नेता खुदीराम बोस के वकील थे, कौन थे? भूपेंद्र नाथ दत्त, त्रिलोचन सिंह, अमित नाथ दास या कालिदास वसु। तो बिहार के जो क्रांतिकारी नेता खुदीराम बोस थे, जिनको फांसी दी गई, उनके वकील थे काली, कालिदास वसु। आइए देखते हैं क्या कुछ कहा गया है इसमें। तो मुजफ्फरपुर के कालिदास वसु खुदीराम बोस के वकील थे। इनके कहने पर खुदीराम बोस ने हाई कोर्ट में फांसी की सज़ा के विरुद्ध अपील की, लेकिन हाई कोर्ट ने भी सज़ा बरकरार रखा था। यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। पटना में अनुशीलन समिति की शाखा स्थापित की थी, किसने किया था? भूपेंद्र नाथ दत्त ने, सचिंद्र नाथ सान्याल ने, खुदीराम बोस ने या सच्चिदानंद सिन्हा ने। तो पटना में अनुशीलन समिति की शाखा स्थापित किया था सचिंद्र नाथ सान्याल ने, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा।
इस शाखा को संगठित करने वालों में एक बंकिम चंद्र मित्र थे, जो बी एन कॉलेज पटना के छात्र थे। ठीक है, चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, पटना भवानी मंदिर की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन है डॉक्टर काशी प्रसाद जायसवाल ने, सचिंद्र नाथ सान्याल ने, भूपेंद्र नाथ दत्त ने या प्रफुल्ल चाकी ने। तो पटना भवानी मंदिर की स्थापना भूपेंद्र नाथ दत्त ने की थी, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। बनारस षड्यंत्र में कौन शामिल था? ऑप्शन है सचिंद्र नाथ सान्याल, खुदीराम बोस, बारिंद्र नाथ कुमार घोष या बंकिम चंद्र मित्र। तो बनारस षड्यंत्र में बंकिम चंद्र मित्र शामिल थे, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। बनारस षड्यंत्र में शामिल होने के लिए बंकिम चंद्र को सजा मिली थी। चलिए आगे देखते हैं। सतयुग नामक पत्रिका किसने सतयुग सतयुग नामक पत्रिका प्रकाशित किसने किया था? ऑप्शन है महेश नारायण, पुरुषोत्तम नारायण नंदा, बाबू महेश्वरी या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सतयुग नामक जो पत्रिका थी उसको प्रकाशित किया था पुरुषोत्तम नारायण दत्त ने, नंदा ने, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसमें क्या कहा गया है? तो सतयुग पत्रिका पुरुषोत्तम नारायण नंदा द्वारा रत्नाकर प्रेस कहाँ से? मुजफ्फरपुर से प्रकाशित किया गया था। कौन सा? रत्नाकर प्रेस मुजफ्फरपुर से प्रकाशित किया गया था। कौन सा? सतयुग नामक पत्रिका। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, स्वराज कथा पत्रिका का संपादन किया किसने किया? बाल मुकुंद वाजपेयी ने, कृष्ण वल्लभ सहाय ने, बाबू महेश्वरी प्रसाद ने या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो स्वराज कथा पत्रिका का संपादन किया था, ये किया था बाल मुकुंद वाजपेयी ने, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न है, माँ की पुकार नामक पुस्तिका संबंधित है, किससे संबंधित है? मुजफ्फरपुर से, चंपारण से, भागलपुर से या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो माँ की पुकार जो पुस्तिका है वो संबंधित है मुजफ्फरपुर से। यह पत्रिका रत्नाकर प्रेस मुजफ्फरपुर से छपी थी, जिसे 1918 में सरकार ने जब्त कर लिया था। कौन था? माँ की पुकार पत्रिका। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। माँ की पुकार पत्रिका कहाँ से छपी थी? मुजफ्फरपुर में। किस प्रेस से? तो रत्नाकर प्रेस मुजफ्फरपुर से। और सरकार ने जब्त कब किया? तो 1918 में इस पत्रिका को जब्त कर लिया था। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, किस पत्रिका के भारतीय संपादक को हटाकर सरकार ने उसके स्थान पर कनिंघम को नियुक्त किया था? ऑप्शन है bihari, सतयुग, स्वराज्य कथा या बिहार हेराल्ड।
तो किस पत्रिका के भारतीय संपादक को हटाया गया था और सरकार ने उसकी जगह पे कनिंघम को नियुक्त किया था? तो ये किया था bihari पत्रिका, ठीक है, bihari पत्रिका के संपादक और कौन थे ये? तो बाबू महेश्वरी प्रसाद को हटाकर उसके स्थान पे श्री कनिंघम को नियुक्त किया गया था। आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है ये, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, और काफ़ी इंपॉर्टेंट है उन सभी के लिए जो bpsc की तैयारी कर रहे हैं या जो bpsc teacher के एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए भी, क्योंकि bpsc अगर एग्जाम लेती है तो bpsc बिहार gk से ज़रूर से ज़रूर प्रश्न करती है और आपको ये सेशन उसके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा, ठीक है। तो इस प्रश्न का आंसर क्या मिला आपको? किस पत्रिका के भारतीय संपादक, आपको याद रखना है, को हटाकर उसके स्थान पे कनिंघम को नियुक्त किया गया था। तो वो कौन सा पत्रिका था? वो था bihari पत्रिका। और उसके संपादक कौन थे? तो उसके संपादक थे बाबू महेश्वरी प्रसाद को हटाया गया और उसके जगह पे कनिंघम को नियुक्त किया गया, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हुआ। चलिए अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, रेवती नाग संबंधित है, किससे संबंधित है? रेवती नाग मुजफ्फरपुर से, पटना से, आरा से या भागलपुर से? तो रेवती नाग ये भागलपुर से संबंधित है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, और हमारा अगला प्रश्न क्या कहता है? तो अगला प्रश्न है, रेवती नाग को किस संस्था ने भागलपुर में क्रांति प्रचार के लिए भेजा था? ऑप्शन है पटना होम रूल लीग, भवानी मंदिर, ढाका अनुशीलन समिति या पटना अनुशीलन समिति। तो रेवती नाग को किस संस्था ने भागलपुर में क्रांति प्रचार के लिए भेजा था? तो ये भेजा था ढाका अनुशीलन समिति ने, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब हम करेंगे चंपारण सत्याग्रह के प्रश्नों को। आज चंपारण सत्याग्रह के प्रश्नों को दो चार प्रश्नों को हम कर लेते हैं, फिर अगले सेशन में करेंगे और बाकी प्रश्नों को। इस तरह हम सेशन बाय सेशन कुछ सभी प्रश्न करते रहेंगे। बस आपको करना क्या है कि चैनल पे जुड़े रहना है, रोज दोपहर दो बजे आपको आ जाना है, साथ ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है और video को लाइक और शेयर कर तो करना ही आपको, ठीक है। video को लाइक और शेयर कर देंगे ताकि जो भी साथी तक ये video नहीं पहुंचता है उन तक पहुंच जाएगा। ये उनके लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है जो इस तैयारी, जो इस तैयारी में लगे हुए हैं और उनके जो बिहार gk पढ़ना चाह रहे हैं, ठीक है। चलिए तो चंपारण सत्याग्रह के एक दो प्रश्नों को देख लेते हैं और करते हैं पहले प्रश्न का शुरुआत। चंपारण में तीन कठिया पद्धति के अंतर्गत लंबी अवधि तक नील उपजाना पड़ता था, वह अवधि होती थी। ऑप्शन है बीस, पच्चीस या तीस वर्ष की, छः, दस या पंद्रह वर्ष की, पैंतीस, चालीस या पचास वर्ष की, या पाँच, दस या पंद्रह वर्ष की।
जो, जो चंपारण में तीन कटिया पद्धति थी, कितने समय तक आपको नील उपजाना होता था? तो उसका था 20, 25 या 30 वर्ष तक, यानी क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये कि कितने वर्ष तक उपजाना पड़ता था। तो याद रखना कितने, 20, 25 और 30 वर्ष तक, या 30 वर्ष तक। 20 वर्ष उपजाइए, 25 वर्ष उपजाइए या 30 वर्ष उपजाइए, ये तीन कटिया पद्धति के अंतर्गत उपजाना पड़ता था नील। ठीक है, <clears throat> चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हिंदू पैट्रियट के किस संपादक ने नील पीड़ित किसानों का पक्ष लिया था? ऑप्शन है हरीश चंद्र मुखर्जी, जय नारायण दास, रामलाल मुखर्जी या हरिमोहन मुखर्जी। तो ये लिया था हरिचंद्र मुखर्जी ने, हरीशचंद्र मुखर्जी, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। और इसी आज के इस अंतिम प्रश्न के साथ, चंपारण सत्याग्रह के इस अंतिम प्रश्न के साथ आज का हमारे सेशन समाप्त होता है। आपको ये सेशन कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही video को लाइक और शेयर कर दें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।